हेलो दोस्तों, मैं हूं R.k.Ranjan और आपके अपने YouTube channel study mate english Adda में आपका स्वागत है। ओके सो दोस्तों, आज है article का वीडियो ले, वीडियो लेक्चर फोर। ओके यानी गाइस आज article का पार्ट फोर है और आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे यूज ऑफ the. Okay यानी गाइस the का इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है, ओके इसके बारे में सीखेंगे। और गाइस इसके बाद जो आएगी वो article का लास्ट सेशन होगा यानी पार्ट फाइव। ओके उसमें हम लोग सीखेंगे omission of Article, यानी article का प्रयोग कहाँ नहीं होगा, यानी द का प्रयोग कहाँ नहीं होता या फिर article A N का प्रयोग कहाँ नहीं होता। ओके यानी आज हम लोग सीखेंगे द का इस्तेमाल कहाँ कहाँ पे होता है और इसके बाद जो पार्ट आएंगे इन फाइव पार्ट्स उसमें हम लोग सीखेंगे कि article का प्रयोग कहाँ नहीं होता और फिनिश हो जाएगा article का सेशन। ओके तो गाइस चलिए article की सेशन की पूरी जानकारी पाने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। ओके तो चलिए बिना किसी देरी किए हुए सेशन की शुरुआत करते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो चलिए गाइज आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं और सीखते हैं यूज ऑफ the. ओके तो गाइज सबसे पहले हेडिंग क्या करते हैं, यूज ऑफ the. ओके तो चलिए इसका पहला रूल क्या कहता है, द परमानेंट यूज। ओके यानी गाइज ये कुछ ऐसे नाउन होते हैं जिसके साथ द जो होता है ये परमानेंट फिक्स होता है, लगता ही लगता है। ओके अगर इसके पहले द नहीं लगाते हैं तो ये गलत हो जाएगा। तो कौन कौन से चीज़ हैं जिसके साथ द फिक्स होता है उसको देखते हैं। तो उसको मैं ये, ये जो है टोटल आठ है। ओके इसको मैं एक डायग्राम के अंदर लिख देता हूँ। पहला क्या है, रिवर्स नेम यानी नदियों के नाम। दूसरा है माउंटेन नेम यानी पहाड़ों के नाम। रिलीजन्स नेम यानी धर्मों के नाम। रिलीजियस बुक यानी धर्म ग्रंथों के नाम। डायरेक्शंस नेम यानी दिशाओं के नाम। ग्रेट पीपल महान हस्तियाँ। सेवन वंडर्स यानी सात अजूबे। Only one in the world जो संसार में एक हो। यानी गाइस ये जो आठ मैंने पॉइंट्स लिखे हैं इस आठों में से, इसके आठों में से किसी के पहले article the का प्रयोग होना ही होना है। जो सेंटेंस में लिखा रहेगा इन्हीं इन सभी में द जो है ये क्या परमानेंट है, फिक्स है कि इसके साथ द लगता ही लगता है। जैसे रिवर्स नेम यानी क्या, तो जैसे रहेगा द गंगा, द यमुना, इस तरह से लिखा जाएगा। जैसे उसी तरह क्या है, माउंटेन नेम है तो पहाड़ के नाम पहले लगेगा। लेकिन गाइस यहाँ पे एक कंडीशन आपको याद रखना है कि माउंटेन नेम में द लगता है और द नहीं भी लगता है। इसका एक कंडीशन क्या है कि अगर कोई माउंटेन का नाम अगर वो सिंगुलर है तो article नहीं लगेगा, अगर माउंटेन कोई प्लुरल है तब उसमें द लगेगा। ओके जैसे क्या लिखा रहेगा क्या, माउंट एवरेस्ट। ओके यानी एवरेस्ट, तो एवरेस्ट क्या है, ये सिंगुलर है तो इसमें नहीं लगेगा। ओके लेकिन जो प्लुरल में आएगा उसमें लगेगा। जैसे हिमालयाज, तो इसमें एस लगा हुआ है, इसका मतलब द हिमालयाज होगा।
उसी तरह जैसे रॉकीज, तो देखिए ऐसा लगा हुआ प्लूरल है तो लगेगा द रॉकीज। ओके, यानी प्लूरल पहाड़ के नाम रहेगा तब उसमें द लगेगा, और सिंगुलर है माउंटेन नेम तब उसमें नहीं लगेगा। क्लियर हो गया। अगला क्या है, रिलीजन्स नेम, यानी धर्म ग्रंथों, धर्म के नाम पहले लगेगा, जैसे the Hindu, the Muslim, the Sikh, the Christian, इस तरह से। उसके बाद क्या है, रिलीजियस बुक, यानी धर्म ग्रंथों के नाम पहले द लगेगा, जैसे the Ramayana, the Mahabharata, the Quran, इस तरह से। उसके बाद डायरेक्शन नेम, यानी दिशाओं के नाम पहले भी द लगेगा, जैसे the north, the south, the east, the west, इस तरह से। उसके बाद है ग्रेट पीपल, इन महान हस्तियाँ। ओके, महान हस्तियाँ के नाम पहले लगेगा द. ओके, जैसे गाइस हम लोग महान हस्तियाँ में बहुत सारे व्यक्ति का नाम ले सकते हैं, जैसे द नेल्सन मंडेला, इस तरह से हो सकता है। Okay, the A P J Abdul Kalam, ये सब महान हस्तियाँ ग्रेट पीपल है, तो वहाँ द लगेगा। उसके बाद क्या है, द सेवन वंडर्स। ओके, यानी गाइस सेवन वंडर्स रहेगा, यानी सात अजूबा, तो उसके पहले भी लगेगा। जैसे क्या इसी में गाइस क्या आप कह सकते हैं कि हिस्टोरिकल बिल्डिंग वगैरह भी आ जाएगा, जैसे Taj Mahal, the Red Fort, the Great Wall of China, उसके बाद जैसे पीसा की झुकी मीनार जो है। ओके, इस तरह से गाइस जितना भी है वो सब का सब जो है क्या उस मतलब ये सेवन वंडर्स में आते हैं या फिर हिस्टोरिकल बिल्डिंग में आते हैं, तो इसके पहले भी द लगता है। अगला क्या है, only one in the world, यानी वैसा चीज़ जो संसार में एक हो उसके पहले द लगेगा, जैसे the moon, the sun, the star, इस तरह से। क्लियर हो गया। अब देखिए इसका दूसरा पॉइंट देखते हैं, तो दूसरा पॉइंट क्या है कि स्पेशल थिंग्स। ओके, यानी गाइस कोई भी चीज़ अगर स्पेशल थिंग हो तो उसके पहले द लगता है। ओके, जैसे एग्जांपल लेते हैं क्या, चाहे वो मटेरियल नाउन ही क्यों ना हो। ओके, अगर वो मटेरियल ही नाउन क्यों ना हो, अगर वो स्पेशल है तब उसके पहले द लगेगा, स्पेशल नहीं है नॉर्मल है तो नहीं लगेगा। जैसे example the milk is white, अब देखिए कह रहा दूध सफ़ेद है, इसमें कोई बात है नहीं, ये, ये जनरल बात है, सामान्य सी बात है, तो इसमें द लगा दिया तो गलती है। यानी सामान्य सी बात हो, नॉर्मल बात हो, नॉर्मल सेंस में article का प्रयोग नहीं होता है, कब मटेरियल नाउन हो तब। तो द मिल्क इज वाइट ये गलत है। और दूसरा एग्जाम्पल क्या है, the milk is hot don't drink it, the milk is hot don't drink it, कह रहा है कि दूध गर्म है मत पियो। ओके, दूध गर्म है इसे मत पियो। तब देखिए कोई खास दूध की बात कर रहा है जो दूध गर्म है। ओके, यहाँ पे खास यानी स्पेशल बन रहा है, तब इसके पहले द लगेगा और ये सही है सेंटेंस। क्लियर हो गया। तो जब मटेरियल नाउन हो, अगर वो स्पेशल हो तो उसमें द लगेगा। क्लियर हो गया। अब चलिए तीसरा पॉइंट देखते हैं। तो तीसरा पॉइंट क्या है, A an first the next. ये ट्रिक है गाइस, क्या याद रखना है, A an first the next, यानी इसका मतलब क्या हुआ, इसको मैं भाषा में लिख देता हूँ नोट में। क्या है, वाक्य में किसी चीज़ का नाम पहली बार आए तो ए एन लगेगा, उसी चीज़ का नाम दोबारा आए तो द लगेगा। कहने का मतलब क्या है कि एक ही सेंटेंस में किसी चीज़ का नाम बार बार आ रहा हो तो जब पहले बार नाम आएगा तब उसमें ए या फिर एन लगाएंगे, उसके बाद जो भी वो नाम आएगा उसके पहले हमें द द द लिखना होगा। ओके, यानी किसी भी चीज़ का नाम अगर किसी सेंटेंस में बार बार आ रहा है तो पहले बार में हम लोग ए या फिर एन लगाएंगे, उसके बाद जितना बार आएगा उस सब में हम लोग को द लगाना है article. ओके, जैसे एग्जांपल एक क्लियर करते हैं। जैसे क्या है कि मेरे पास मोबाइल है, मोबाइल ख़राब है। अब देखिए मोबाइल दो बार आ गया है बट तो पहला वाला में ए एन लगेगा, बाकी सब में जितना बार आएगा उस सब में द लगेगा। तो क्या होगा, I have a mobile, the mobile is not working. Okay, यानी A N first the next, पहले वाला में ए एन, दूसरा वाला में, तीसरा वाला में, चौथा वाला में जितना आएगा सब में द लिखेंगे। क्लियर हो गया। चलिए अब यहाँ तक क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्या है, फोर नंबर। फोर नंबर क्या है, article the is used before S C N. Okay, S C N का मतलब सिंगुलर काउंटेबल नाउन, यानी article का प्रयोग सिंगुलर काउंटेबल नाउन के पहले होता है। जैसे example the boy is reading, the boy is reading, तो बॉय हो गया सिंगुलर काउंटेबल, सिंगुलर है, एगो है और बॉय को गिन भी सकते हैं इसलिए सिंगुलर काउंटेबल नाउन, तो द बॉय इज रीडिंग ये सही है। ओके, लगेगा, बॉय इज रीडिंग नहीं लिखेंगे, द लिखना ही लिखना है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि normally not the P C N ninety percent. P C N का मतलब प्लुरल काउंटेबल नाउन। ओके, तो गाइस क्या होगा, प्लुरल काउंटेबल नाउन के पहले द, द का प्रयोग नहीं होगा जनरली, क्या सामान्य सी बात में। ओके, तो जैसे example the boys are coming, okay, और दूसरा क्या है boys are coming, the boys are coming, boys are coming, दोनों में कौन सही है, आप लोग जल्दी कमेंट कीजिए। चलिए देखिए गाइस मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए द बॉयज़ आर कमिंग, यानी बॉयज़ क्या plural countable noun, plural countable noun में नॉर्मली article का प्रयोग नहीं होता है, कारण लड़के आ रहे हैं, इसमें कोई खास बात नहीं, नॉर्मली है, तो यहाँ पे दा लगा दिया है इसलिए गलत है। और दूसरा जो एग्जाम्पल क्या है, बॉयज़ आर कमिंग, इसमें दा नहीं लगाया इसलिए ये सेंटेंस करेक्ट है, सही है। क्लियर हो गया। अब देखिए गाइस प्लुरल होने के सेंस में भी article का प्रयोग होता है, वो कैसे होता है चलिए मैं आपको नोट में लिख देता हूँ। ओके, चूँकि गाइस मैं आपको ये एडवांस लेवल तक बता रहा हूँ इसलिए आप अच्छे से देखें, ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और क्लास ट्वेल्थ वाले के लिए। तो नोट में लिख देता हूँ क्या कि article the may be used before plural countable noun and when we have to refer particularly. Okay, यानी गाइस कह रहा है कि कहने का मतलब ये हुआ कि प्लुरल काउंटेबल नाउन के पहले भी article का प्रयोग होगा, लेकिन जब ये किसी खास चीज़ को रेफर करेगा, किसी खास चीज़ को इंगित करेगा तब, यानी किसी खास चीज़ के बारे में जब बताया जाएगा तब उसमें क्या होगा, article का प्रयोग होगा, द का प्रयोग होगा। क्लियर है। तो देखिए इसका एग्जाम्पल लेते हैं। तो एग्जाम्पल क्या है कि the dogs of Suman are black. Okay, यानी सुमन के कुत्ते काले हैं, तो किसी खास कुत्ते की बात किया जा रहा है कि सुमन के कुत्ते काले हैं, इसलिए यहाँ पे प्लुरल होते हुए भी दा लगा है। क्लियर है।
इसका एक एग्जांपल और लेते हैं, जैसे the children are naughty और the children are playing on the bed. Okay, यानी क्या कह रहा है कि द चिल्ड्रेन आर नॉटी, यानी सामान्य सी बात है कि बच्चे नटखट होते हैं, नॉर्मली सब बच्चे नटखट होते हैं, तो इसमें दा लगा दिया है तो गलत होगा। ओके, ये क्योंकि ये प्लूरल, चिल्ड्रेन क्या है, प्लूरल है, तो प्लूरल के पहले article का प्रयोग नहीं होता जनरली, इसलिए जनरली बात है, इसलिए गलत है। लेकिन अगला क्या है, the children are playing on the bed, कह रहा है कि बच्चे बेड पर खेल रहे हैं, ये किसी खास पार्टिकुलर बच्चे की बात क्या रहा, किया जा रहा है, जो लड़का बेड पे खेल रहा है, इसलिए खास है, तो अब यहाँ पे दा लगा है और ये सेंटेंस सही है। तो क्या याद रखना है कि पार्टिकुलर सेंस में दा का प्रयोग होता है और नॉर्मल सेंस में दा का प्रयोग प्लूरल के पहले नहीं होता है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट रूल क्या है गाइस, तो नेक्स्ट है, याद रखना है गाइस क्या नेक्स्ट में, हाँ चलिए देखते हैं। तो article the is used before the name of island. Okay, यानी गाइस याद रखना है क्या कि article द का प्रयोग आइलैंड के नाम से पहले होता है, लेकिन कब होता है गाइस, इसमें भी एक कंडीशन है। कंडीशन क्या है, तो देखिए मैं आपको यहाँ पर लिख देता हूँ। आइलैंड जो होता है ये दो तरह का होता है, एक सिंगुलर होता है, एक प्लूरल होता है। अगर आइलैंड का नाम अगर सिंगुलर है तो वहाँ पे नो article होगा, यानी article का प्रयोग होगा ही नहीं। अगर आइलैंड प्लूरल हो तब उसके पहले article द का प्रयोग होगा। जैसे जावा सुमात्रा, जावा सुमात्रा एक नाम है, सिंगुलर है, इसलिए यहाँ पे नहीं लगेगा। ओके, उसके बाद क्या है, द अंडमान एंड निकोबार। देखिए अंडमान एक अलग है और निकोबार एक अलग, दो अलग अलग द्वीप हैं। ओके, दो नाम आ गया तो प्लूरल है, इसलिए द अंडमान एंड निकोबार होगा, सही होगा। प्लूरल है तो द लगेगा और सिंगुलर है तो नहीं लगेगा। क्लियर हो गया। चलिए अब नेक्स्ट रूल देखते हैं। तो नेक्स्ट रूल क्या है कि article the is used before newspaper, rivers, forest, deserts, ocean, ocean name, okay ocean, उसके बाद क्या है, name of canals, name of directions, before superlative degree, name of religious book, historical building, political parties, dynasty, ships, trains, aeroplanes, musical instruments, historical events, museum, libraries, hostel, restaurant, cinema hall, bay, gulf etcetera. यानी कि जितना चीज़ के पहले, यानी इसमें से किसी का अगर नाम हो तब उसमें क्या होगा, article द का प्रयोग होता है। क्लियर हो गया। <clears throat> तो चलिए अगला रूल देखते हैं। इसमें से किसी का भी नाम रहेगा तो आप लोग क्या करना है, इसके पहले दा को लगा देना है। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट रूल देखते हैं। तो नेक्स्ट रूल क्या है, article the is used before arm force, arm forces and government branches. यानी गाइस जब किसी सेनाओं का नाम की बात आए या फिर गो-, सरकार के कोई भी गवर्नमेंट ब्रांचेस के नाम आए तो उसके पहले भी दा का प्रयोग होता है। जैसे the police, the army, the navy, the air force, the executive, the legislative, the judiciary, ये सब क्या है, सरकार के ब्रांच हैं। और पुलिस, आर्मी, ये सब क्या है, आर्म फोर्सेस, सेनाएं का नाम है, तो इसलिए दा लगेगा। क्लियर हो गया।
अब देखिए गाइस नेक्स्ट क्या है, तो नेक्स्ट रूल है article the is used before the name of post. यानी गाइस कोई भी पद हो, पद के नाम के पहले द लगता है। जैसे द पीएम यानी prime minister, the CM the chief minister, तो इसके पहले द पीएम द सीएम इस तरह से लगेगा, क्योंकि ये पोस्ट का नाम है, पद का नाम है, तो द लगेगा। क्लियर हो गया। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं रूल। तो नेक्स्ट क्या है, article the is used before the name of the parts of the body. Okay, यानी गाइस यानी बॉडी के पार्ट्स का नाम हो, यानी कोई भी शरीर के अंग का नाम हो तो उसके पहले द लगेगा। जैसे the nose, the eyes, okay, इस तरह से लगेगा। यानी कोई भी बॉडी पार्ट्स नेम हो तो उसके पहले द लगना ही लगना है। नेक्स्ट देखते हैं रूल गाइस। तो नेक्स्ट रूल क्या है, इसको आप लोग लास्ट भी रूल कह सकते हैं। ओके, नेक्स्ट एंड लास्ट। तो क्या है, article the is used before the name of invention. यानी गाइज कोई भी आविष्कार होने वाली चीज़ हो तो उनके पहले द का प्रयोग होगा। जैसे the TV, the radio, okay, TV radio सब के आविष्कार हुआ है तो इसके पहले द लगेगा। लेकिन गाइज याद रखना है क्या कि नोट में मैं आपको लिख देता हूँ, इसमें अक्सर स्टूडेंट कंफ्यूज करते हैं और आपके एग्जाम में ये सेंटेंस जरूर आपको लिखा हुआ कभी ना कभी जरूर मिलता है, आपके एग्जाम में पूछता है और वहाँ पे बच्चे गड़बड़ मार के आते हैं, गलत मार के आते हैं, उनको लगता है कि इन्वेंशन नाम है तो सही होगा, article लगा देंगे। लेकिन एक कंडीशन है गाइज जहाँ पे द का प्रयोग नहीं होता है। तो नोट में क्या लिख देते हैं, टीवी देखने के क्रम में article नहीं लगाते हैं। यानी गाइस जब हम टीवी की बात करेंगे तो लगाएंगे, लेकिन जब टीवी देखने की बात करेंगे तब वहाँ पे article का प्रयोग नहीं करेंगे। जैसे example, the TV is costly, यानी टीवी महंगा है तो इसमें देखने की बात नहीं हो रहा, तो यहाँ पे सही होगा, इन्वेंशन की बात हो रहा है। लेकिन कहेंगे क्या, I am watching the TV, यानी मैं टीवी देख रहा हूँ, तो देखने की बात हो रहा है तो ये सेंटेंस गलत होगा। देखने के सेंस में article द नहीं लगता है टीवी के पहले, इसलिए ये गलत है। तो इसका सही क्या होना चाहिए था, तो सही होता I am watching TV, यानी द नहीं लगाएंगे, I am I am watching TV, ये सही होगा। ओके, टीवी देखेंगे तो द नहीं लेके देखेंगे, अब बाकी इन्वेंशन की बात करेंगे तो द लेके इन्वेंशन करेंगे। ओके ओके गाइस, चलिए ये था आज के article का कुछ रूल्स जो कि मैंने आपको बता दिया है। ओके, तो देखा गाइस आपने कि आज का जो वीडियो था यूज ऑफ द का, यानी article द का इस्तेमाल, वो कितना ज़्यादा खास था और बेहतरीन तरीके से, जैसा कि मैंने आपको बता दिया है। ओके गाइस, इसमें मैंने आपको जीरो टू एडवांस लेवल का जो भी था, जहाँ जहाँ पे द का प्रयोग होता है वो सारा मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया। ओके सो गाइज, अगर आप चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा लीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। गाइज आज का जो सेशन था ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर आप CBSE के एग्जाम के स्टूडेंट हो और grammar की तैयारी करना चाहते हो या फिर आप Bihar Board class 12 के एग्जाम देने वाले हो ओके, या फिर गाइस किसी भी बोर्ड्स, बोर्ड्स की अगर आप एग्जाम की तैयारी करें English grammar की, तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो होने वाली है। ओके, क्योंकि गाइस इसमें आपको एक से एक नया नया बेहतरीन टॉपिक भी देखने को मिला होगा। ओके, सो गाइस अगर आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा तो प्यारा सा एक वीडियो को लाइक जरूर दीजिएगा। ओके, तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.